अगर आपको बताने वाला हूँ कि moving faces को कैसे blur करना है यानि कि देखिए आपके किसी भी वीडियो में अगर आपको faces को blur करना है तो कैसे करना है तो actually क्या होता है moving faces होते है moving car हो सकती या फिर कुछ भी हो सकता है तब आप इसे कैसे blur कर सकते हैं तो आज question में बताऊंगा कि faces को कैसे blur करना है especially moving faces को तो यहाँ पर देखिए आपको सबसे पहले क्या करना है Filmora को open करना है और यहाँ पर मैं Filmora latest version यूज कर रहा हूँ 10.4 आप यहाँ पर देख सकते हैं help में अगर आप जाएंगे तो about में अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर मैं Filmora 10.4 यूज कर रहा हूँ यानि कि Filmora X तो simply आपको क्या करना है guys यहाँ पर media पर जाना है तो जब भी आप media पर click करेंगे तो आपको यहाँ पर import media का एक option आएगा अगर आप यहाँ पर click करेंगे तो आपके device में यानि कि आपके laptop में जो भी videos रहेंगे desktop या फिर किसी भी folder में तो आप यहाँ पर इसे ले सकते हैं और open पर अगर आप click करेंगे तो आपका जो video है यहाँ पर आ जाएगा तो मैंने simply यहाँ पर पहले से ही यह जो video है यहाँ पर import किया है फिल्मोरा में और उसके बाद यहाँ पर मैंने इस video को यहाँ से इस तरह से इसे drag किया है और आपको यहाँ से video यहाँ पर लेना है तो आपको simply आप click करकर आप यहाँ पर इसे drag कर सकते हैं पिर आप प्लस मार्क है ना इसके उपर अगर आप क्लिक करेंगे तो यह जो वीडियो है यहाँ पर आपके टाइम लाइन पर यह आ जाएगी तो मैंने यहाँ पर पहले से इसे टाइम लाइन पर रख दिया है तोड़ा सा टाइम आपका बज्जा इसलिए और उसके बात करना है आपको simply timeline को zoom करना है और आपको जिस एरिया में आपको face blur करना है moving face आपको हुआ पर एक cut करना है ऑच करना है करने के बाद आपको यहाँ पर भी एक ठोड़ा से cut करना है ताकि आपको easy एजिए हो सके यानि कि जब आप editing करते हैं तब और यहां पर एक मैंने cut किया है तो टोटल यहां पर मैंने दो जगह पर cut किया है और इस पार को separate किया है उसके बाद आपको simply क्या करना है और एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा आपको तो इस तरह से cut करने की ज़रूत नहीं है बट मैंने जस्ट आपको reference यानि कि आपको बताने के लिए आपको थोड़ा सो जल्दी से समझ आया है इसलिए मैंने इसे cut किया है आप बिना cut के भी आप faces को बलर कर सकते हैं तो उसके बाद देखिए आपको क्या करना है simply यहां पर effects म करना है और उसके बाद आप यहां पर देख सकते हैं included है यह वाला option आपको अगर इस तरह से दिखाए दे रहा है तो आपको simply यहां पर एक arrow mark है यहां पर आप क्लिक कीजिए तो इसके अंदर यहां पर इतने सारे options हैं आपको simply यहां पर utility पर जाना है और उसके बाद आप य क्लिक करेंगे तो आटमेटक लिया पर आजाएगा अगर आपको माने लि自ए तो यह कहीं पर भी आजाएगा और और आपको मान लेजिए यह सिंपली आगर आप क्लिक करके यहाँ पर ड्राइग करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा ईजिली और यहाँ पर थोड़ा से जूम कर लेते हैं और आभी मानलेजी देखिए आपको यह पर यह vertical line है ना यहां पर यह आकर मैंने इसे set कर दिया है तो यहां पर यह जो blue line आ रही है ना तो यहां पर यह set हो चुका है first cut पर और यहां पर यहां पर देख सकते हैं आप थोड़ा सा gap बचा हुआ है तो यहां पर actually cut मैंने यहां किया है और यह जो फेस आफ का जो option है ना यह जो effect है सिर्फ यहां तक है और मुझे चाहिए यह पूरा ending तक तो simply आपको क्या करना है इसके उपर आपको click करके hold करके रखना है और उसके बाद थोड़ा सा अगर आप यहां पर करेंगे तो यह यहां तक आ जाएगा और जब यह वर्टिकल ब्लू लाइन आएगा ना तब इस आपको आपने जो माउस का बटन है उसे करना है तब यह क्या होगा चले मैं आपको थोड़ा सा जूम आफ करके दिखा था हूँ अब आप यहां पर देख सकते हैं यह जो पार्ट है निचे का इसके ऊपर यह जो फेस आफ का जो ऑप्शन है इसे अड़ करना है अगर आप इसके नीचे करेंगे तो आपका जो एफेक्ट है वो ठीक से काम नहीं करेगा तो चलिए अभी प्ले करके देखते हैं कि कैसे दर लग रहा है हमारा यह तो यहां पर आप देख सकते हैं आटमेटिकली यह जो फेस से यह ब्लर कर देगा और उसके बाद देखिए यह जो फेस आफ का ऑप्शन है इसके उपर आपको डबल क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहां पर एक नयवाले विंडो ओपन होगा आप यहां पर देख सकते हैं अगर आप चाहें तो यहां पर एमोजी वगरा भी आप यहां पर दाल सकते हैं जस्ट आपको इसके उपर डबल क्लिक करना है यहां पर यह जो एमोजी है यहां पर आ जाएगा और उसके बाद गाइस आप प्ले करके यहां पर देख सकते हैं तो इस तरह से आप मूविंग फेस को आप एमोजी वगरा सकते हैं फेस ब्लर कर सकते हैं तो फे वीडियो मोरा का सकेंड वीडियो था टुटोरियल का और ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना तो चले मिलता है अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई